स्वैच्छिक रक्तदान को बढ़ावा देने के लिए विश्व स्वास्थ्य संगठन World Health Organization ने वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे से 14 जून को विश्व रक्तदान दिवस World Blood Donation Day के रूप में मनाने की घोषणा की है। इस मुहिम के पीछे मकसद विश्व भर में रक्तदान की अहमियत को समझाना था, लेकिन दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र भारत में इस मुहिम को उतना प्रोत्साहन नहीं मिल पाया जितना कि अपेक्षित है। इसके पीछे सबसे बड़ा कारण लोगों में फैली भ्रांतियां हैं, जैसे कि रक्तदान से शरीर कमजोर हो जाता है और उस रक्त की भरपाई होने में काफी समय लग जाता है। इतना ही नहीं, ये गलतफहमी भी व्याप्त है कि नियमित खून देने से लोगों की रोग प्रतिकारक क्षमता कम हो जाने के कारण बीमारियां जल्दी पकड़ लेती हैं। ऐसी मानसिकता के चलते रक्तदान लोगों के लिए हवा बना गया है, जिसका नाम सुनकर ही लोग सिहर उठते हैं। ऐसी ही भ्रांतियों को दूर करने के लिए विश्व स्वास्थ्य संगठन World Health Organization ने इस आयोजन की नींव रखी, ताकि लोग ब्लड डोनेशन रक्तदान के महत्व को समझे, जरूरतमंदों की सहायता करें। थैलीसीमिया एक ऐसी बीमारी है जिसके चलते एक निश्चित अवधि के बाद खून बदलवाने की आवश्यकता पड़ती है। ये अवधि मरीज की आयु पर आधारित होती है। जैसे जैसे आयु बढ़ जाती है, ये अवधि कम होने लगती है। इस बात से ये अंदाजा लगाया जा सकता है कि थैलीसीमिया से ग्रसित रोगियों को हमारे और आपके द्वारा दान किए गए रक्त की कितनी जरूरत है। रक्तदान के संबंध में चिकित्सा विज्ञान कहता है कि वह व्यक्ति जिसकी उम्र 16 से 60 साल के बीच और वजन 45 किलोग्राम से अधिक हो, जिसे एचआईवी, हेपेटाइटिस बी जैसी बीमारी नहीं हुई हो, वह रक्तदान कर सकता है। एक बार में जो 350 मिलीग्राम रक्त दिया जाता है, उसकी पूर्ति शरीर में 24 घंटे के अंदर हो ही जाती है और गुणवत्ता की पूर्ति किस दिनों के भीतर हो ही जाती है। दूसरे, जो व्यक्ति नियमित रक्तदान करते हैं उन्हें हृदय संबंधी बीमारियां कम परेशान करती हैं। तीसरी अहम बात यह है कि हमारे रक्त की संरचना ऐसी है कि उसमें सहमित रेड ब्लड सेल तीन माह में ही स्वयं ही मर जाते हैं। लिहाजा प्रत्येक स्वस्थ व्यक्ति तीन माह में एक बार रक्तदान कर सकता है। आप रक्तदान की अहमियत इस तथ्य से समझ सकते हैं कि हमारे द्वारा किया गया आधा लीटर रक्त तीन लोगों की जान बचा सकता है। रक्तदान के प्रति जागरूकता जिस स्तर पर लाई जानी चाहिए थी, उस स्तर पर ना हो तो कोशिश हुई, ना ही लोगों ने जागरूक करने की खुद को कोशिश की। भारत की बात की जाए तो अब तक देश में एक भी केंद्रीकृत रक्त बैंक, सेंट्रलाइज्ड ब्लड बैंक की स्थापना नहीं हो पाई है, जिसके माध्यम से पूरे देश में कहीं पर भी खून की जरूरत को पूरा किया जा सकता है। Our blood donation could save up to three lives.
अब हम लेकर आ रहे हैं भारत का पहला मुफ्त रक्तदान ऐप। हमारे ऐप में हम ब्लड डोनर और ब्लड रिसीवर को कनेक्ट करेंगे। ये सेवाएं स्थान के अनुसार रक्तदाता की सूची करेगी और दाता को रिसीवर की विवरण आगे करेगी प्रदान। कैसे करता है ये ऐप काम? अगर किसी को ब्लड चाहिए, वे अपने एप्लीकेशन में रिक्वायरमेंट जोड़ेंगे। उसी लोकेशन के ब्लड डोनर और सेम ब्लड ग्रुप के साथ मैच होने के बाद ब्लड डोनर को नोटिफिकेशन आएगा। जो यूएसआई रिक्रूटमेंट को एक्सेप्ट करेंगे, वह ब्लड डोनेट करेंगे। Digital blood donor match making platform coming soon.